आज के समय में हर कोई WhatsApp यूज करता है और भारत में इसके यूजर्स की बात करें तो 20 करोड से भी जादा है और आपको हैरानी होगी जानकर कि सबसे जादा इस्तमाल करने वाला यही एप से लेकिन आज हम आपको WhatsApp के बार में बताएंगे कि बिना कोई पैसे लिए आकर WhatsApp की कमा साउंडर मार्क जोकरबर्ग ने WhatsApp की बर्द की लोग प्रियता को देखते हुए इसको खरीद लिया था इसके बाद साल 2014 के फरवरी महीने की बात करें तो Facebook ने 19 बिलियन डॉलर देकर WhatsApp को खरीद लिया मार्क जोकरबर्ग ने इसे खरीदने के बाद जब इसकी अगर बाजार में खुल कीमत देखें तो इसकी 14 बिलियन डॉलर थी उस समय WhatsApp के 40 करोड यूजर थे और आज बढ़कर 100 करोड से भी ज़ादा हो चुके हैं जो अपने आप में ही एक हैरान कर देने वाली बात है एक रिपोर्ट के मताबिक अगर आपको बताएं तो 30 सितंबर 2014 से पहले WhatsApp ने 12,89,000 डॉलर कमाई थे WhatsApp शुरवात में एक साल का फ्री सब्सक्रिप्शन देता था इसके बाद यूजर को इस्तमाल करने के लिए हर साल करीब एक डॉलर देने होते थे लेकिन साल 2000 के जन्वरी महिने में फेस्बुक ने WhatsApp पर दिये जाने वाली किसी भी राशी को खतम कर दिया यानि कि अब यूजर WhatsApp को फ्री में इस्तमाल कर सकते हैं नेक्स नाइन टेक के लिए राशीद अली की रिपोर्ट